दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करना चाहूंगी फ्राइडे के दिन मार्केट में गिरावट देखने को मिली। आखिर ये गिरावट क्यों हुई? क्या कोई न्यूज था या मॉर्निंग में ही चार्ट पे क्लियर इंडिकेशन मिल गया था एक गिरावट हो सकती है? इसके अलावा नेक्स्ट वीक कैसा रहने वाला है, मीन्स कि मंडे का दिन कैसा रहने वाला है, अगेन गिरावट होगी या एक रिकवरी देखने को मिल सकती है, तो एवरीथिंग इन डिटेल बात करेंगे, आप लोग वीडियो में बने रहिएगा। सबसे पहले यहाँ पे बात करना चाहूंगी bank Nifty के बारे में। आप देख सकते हैं bank Nifty का डेली टाइम फ्रेम का चार्ट और यहाँ पे एक मारुबोज़ू कैंडल फॉर्म हुआ है, मीन्स कि एक सेलिंग प्रेशर था। क्या था? एक सेलिंग प्रेशर। आप देख सकते हैं मोर देन थाउजेंड पॉइंट के आसपास का यहाँ पे गिरावट हमें देखने को मिली। ओके, आखिरी गिरावट क्यों हुई, इसके पीछे रीजन क्या था? तो मैंने थर्सडे वीडियो में क्लियरली आपको बताया था आवरली टाइम फ्रेम पे यहाँ पे एक बेयरिश इनगल्फिंग पैटर्न था, ठीक है। इसके अलावा एच फोर की बात करेंगे तो यहाँ भी शूटिंग स्टार, क्या था? शूटिंग स्टार, डेली पे भी पैटर्न था, ठीक है। मीन्स कि एवरी टाइम फ्रेम पे सेलिंग पैटर्न था। मार्केट ओपन हुआ, ओपन होने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं ये आवरली रिट्रेसमेंट के लिए गया था, यहाँ पे 49,600 के पास में ये गया था, ठीक है, और यहीं से गिरावट हुई। इसलिए बार-बार कहते हैं कि मार्केट ओपन होते ऐसे नहीं कि कहीं पे ट्रेड ले लेते हैं। अब देखो मार्केट ओपन हुआ, ओपन होने के बाद क्या था, थोड़ा सा पॉजिटिव था, तो जैसे मार्केट ऊपर जाता है लोग क्या करते हैं, रिटेल ट्रेडर गलती कहाँ पे करते हैं, जैसे थोड़ा सा ऊपर गया कॉल बाय कर लेते हैं, थोड़ा सा नीचे गिर रहा है पुट बाय कर लेते हैं। ऐसे नहीं करना है, आपको एक प्रॉपर टेक्निकल को फॉलो करना होता है, ठीक है। टेक्निकली इसके अकॉर्डिंग क्या था, बेयरिश था। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये क्या एग्जीक्यूशन हो गया था, वापस रिट्रेसमेंट के लिए गया था, तो यहाँ पे आपको सेल ऑन राइज की स्ट्रेटजी यूज करना था, ठीक है। और मैंने क्लियरली कहा था डाउन साइड में ये कहां तक आ सकता है, 48,500 से 48,300, ओके। इसने 48,662 के आसपास का लो लगाया, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हैं मोर कंफर्मेशन से दे दिया, कब, जब एच फोर पे भी यहाँ पे क्या किया, एग्जीक्यूट कर दिया, उसके बाद देख सकते हैं और भी अच्छे से कंफर्मेशन दिया था और गिरावट देखने को मिली, ओके। तो इसलिए बार बार समझाते हैं आप लोगों को, प्रॉपर टेक्निकल को फॉलो कीजिए। मार्केट में पैसा कमाना बहुत आसान है, इजिली आप यदि सिंपल टेक्निकल को फॉलो करेंगे तो बिल्कुल पैसे बनेंगे। यहाँ बिल्कुल सिंपल टेक्निकल था, क्या, candlestick pattern plus retracement, okay, और जिसकी वजह से गिरावट हुई, बस हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे बात करना चाहूंगी नेक्स्ट वीक या मंडे के दिन ये किस तरीके का मूव दिखा सकता है। तो ऐसे तो आप देख सकते हैं जो एच फोर टाइम फ्रेम का चार्ट है और डेली का चार्ट है, इसके अकॉर्डिंग लगभग ये टारगेट दे ही दिया है, ठीक है, लगभग। तो दोस्तों फिर भी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है, इसने 48,662 कुछ ऐसे ही लो लगाया है, इसे देख लेते हैं, 662 यस सही है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, थोड़ा सा नीचे का और टारगेट था, बता दे रहे हैं आपको, थोड़ा सा डाउन साइड कहाँ पे था, 48,300 के पास था, तो 300 पॉइंट कोई बड़ी बात नहीं है, इतना बड़ा टारगेट दे दिया है तो इसको आप इट्स ओके मतलब बोल सकते हैं कि टारगेट दे दिया है, ठीक है। तो चलिए अब थोड़ा सा देखते हैं स्मॉल टाइम फ्रेम पे। यहाँ पे देखिए 30 मिनट पे, यहाँ पे देखिए, पर डिटेल में समझिएगा क्योंकि आपको टाइम फ्रेम कॉम्बिनेशन करना होता है इंट्राडे के लिए, बिल्कुल आपको स्मॉल टाइम और लॉन्गर टाइम दोनों को कंबाइन करके ट्रेड लेना होता है। तो यहाँ पे देखिएगा ये 49,000 से 49,100 ये क्या हो गया, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हो गया, ठीक है। यहाँ पे क्या किया, सपोर्ट लिया, वापस से जा रहा है। तो यदि क्या करें, जो bank Nifty है आपका, हो सकता है यहीं पे ओपन हो, ओपन होने के बाद तेजी से यहाँ तक जा सकता है, ठीक है, या फिर गैप ओपन होता है इस एरिया में, ओके। इस एरिया में ओपन होने के बाद यदि ये क्या करे, 5 मिनट 15 मिनट पे कंटिन्यू बेयरिश कैंडल फॉर्म करता है तो फर्दर मार्केट यहां से इस तरीके का प्राइस एक्शन फॉर्म कर सकता है। मींस कि ये होगा आपका सेलिंग जोन, ये जो रेजिस्टेंस जोन है ये होगा सेलिंग जोन, ठीक है। बुलिश कब होगा, यदि 49,100 के ऊपर जाता है, फ्लैट ओपन हुआ ऊपर गया और यहां पे इसके ऊपर जाता है तो क्या होगा, यहां देखिएगा ये दोस्तों फिर इसमें ये आ जाएगा, ठीक है। तो यहां पे आप बाई कर सकते हैं। क्लियर समझिए, बाई कब करना है, यदि 49,100 के ऊपर जाता है तो बाइंग होगी, ओके, तो बाइंग होगी। यदि यहां से बैक होता है तो फिर ये क्या होगा, सप्लाई जोन होगा, अकॉर्डिंग टू डेली हो सकता है थोड़ा सा ये बाउंस बैक ले, क्योंकि ये देख रहे हैं यहाँ पे क्या हुआ था, ये सपोर्ट था, ब्रेक हुआ, नीचे आया, रिटेस्ट करने ऊपर जा सकता है, तो रिवर्सल पे यहाँ पे आप सेल कर सकते हैं। यदि गैप डाउन होता है नियर दिस, यहां पे देखिएगा near this, okay, gap down के बाद सस्टेन करता है, बुलिश कैंडल फॉर्म करता है कंटिन्यू 5 मिनट 15 मिनट 30 मिनट पे, तो फिर बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी, क्योंकि यहां से आपका जो रेंज है ये अच्छा रेंज है, ठीक है। यहां देखो स्पेस देखिए आप कितना स्पेस आपके पास में मिलता है, ठीक है। सेकेंड थिंग, यदि क्या करे गैप डाउन हो और इसको भी ब्रेक कर दे तो फर्दर मार्केट में गिरावट होगी। तो बेचना कहां कहां है, सेल कहां पे करना है, यदि मार्केट फ्लैट ओपन होता है थोड़ा सा ये ऊपर जाए 49,100 या 49,000 से बैक होता है तो वो होगा एक आपका सप्लाई जोन। दूसरा, जब ये सपोर्ट कल का लो ब्रेक होगा तो यहां पे एक सेलिंग का मौका मिल सकता है। बाइंग का कब होगा, क्लियर देखिए यहां पे रेजिस्टेंस ब्रेकआउट पे, या फिर यदि नियर दिस सपोर्ट के पास ओपन होता है और सस्टेन करता है तो एक यहाँ पे बाइंग का मौका ये दे सकता है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे बात करना चाहूंगी nifty के बारे में, तो nifty में भी क्या हुआ, गिरावट देखने को मिला, बहुत अच्छी गिरावट हुई, आप देख सकते हैं क्लियर यहाँ पे एक मुरुबुजू कैंडल फॉर्म हुआ है।
nifty हो, सेंसेक्स हो, सभी में गिरावट हुई। रीजन क्या था? तो मार्केट ओपन हुआ, थोड़ा सा पॉजिटिव गैप ओपन हुआ, बट सस्टेन नहीं किया। आपको ले चलते हैं स्मॉल टाइम फ्रेम पे और यहाँ पे दिखाना चाहूँगी, देखिए फिफ्टीन टाइम फ्रेम पे यहाँ पे देखिए क्लियर कटआउट। आप लोग गलती कहाँ पे करते हैं समझना इस चीज को। यहाँ पे देखिए जैसे फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे बुलिश कैंडल फॉर्म हुआ, इतना बड़ा गैप अप के बाद बुलिश कैंडल फॉर्म हुआ, लोग क्या करते हैं, बुलिश फॉर्म हुआ बाय कर लेते हैं, इसी कैंडल का लो ऐसे लगाएँगे और कॉल बाय कर लेंगे। बहुत लोग तो ऐसे लगाते भी नहीं है, डायरेक्ट ऑप्शन में बाय कर लेते हैं, ठीक है। अब देखिए क्या हुआ, नेक्स्ट कैंडल हो गया bearish, next candle bearish means कि यहाँ पे एक पैटर्न फॉर्म हो गया, तो आप तो बाय करके बैठे हुए हैं इस उम्मीद में कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा, रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट हुआ है, बहुत ऊपर जा, जा सकता है, आप यहाँ बाय कर लेते हैं, बट वहीं से मार्केट नीचे आ गया, तो थोड़ा सा वेट कर लेते तो यहाँ पे क्या होता, एक पैटर्न के अकॉर्डिंग आप सेल साइड में ट्रेड बनाते तो अच्छा पैसा बनता। ओके, क्योंकि इसने डायरेक्शन क्लियर कर दिया। देखो टेन दस बजे के आसपास में डायरेक्शन क्लियर हुआ है, बट आप लोगों को क्या है, मार्केट ओपन होते ही ट्रेड बनाते हैं, ठीक है। तो ये नहीं करना आपको, रेजिस्टेंस के पास में आप देखो यहाँ पे कंफर्मेशन लीजिए, ठीक है। मीन्स के ऊपर जाना तो ये क्या करता, फिफ्टीन मिनट पे फॉर्म किया, फिर थर्टी मिनट पे करता, फिर अवर्ली पे भी बुलिश कैंडल फॉर्म करता, नहीं जाना था बेरिश कैंडल फॉर्म कर दिया, ठीक है। यहाँ पे एक पैटर्न बना दिया, तो टॉप पे इसने मॉर्निंग में इंडिकेशन दे दिया था कि गिरावट हो सकती है और इतनी अच्छी गिरावट हुई। फिर एवरी टाइम फ्रेम पे आप चेक कर सकते हैं, चाहे दोस्तों थर्टी मिनट टाइम फ्रेम का चार्ट हो, देख सकते हैं रेजिस्टेंस पे ये कैंडल क्या किया, आपको कंफर्मेशन दे दिया, जैसे लो ब्रेक हुआ इसने कंफर्मेशन दे दिया। और मैंने आपको बिल्कुल अपडेट कर दिया था टेलीग्राम चैनल पे, इसलिए जिनको ज्वाइन करना है पब्लिक टेलीग्राम चैनल है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसे नहीं लगना है, आप वहां पे जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा बात करना चाहूंगी नेक्स्ट डे के लिए, मंडे के लिए किस तरीके का मूव दिखा सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए कोई कैंडलस्टिक पैटर्न नहीं है, जो पैटर्न कहेंगे आप कोई भी पैटर्न नहीं है, गिरावट देखने को मिली सीधा डायरेक्ट, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा आपको दिखाएंगे वीकली का चार्ट, एक मिनट वीकली का चार्ट दिखाएंगे। यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी एक छोटा सा क्या है, डबल टॉप है, ठीक है। यहाँ पे यदि इस कैंडल का लो ब्रेक होता है, मीन्स कि कल का जो लो था, इस कैंडल का लो का बात करेंगे तो twenty two thousand three forty eight, three forty eight, यदि ये लो ब्रेक होता है तो यहाँ पे क्या होगा, according to double top on weekly time frame, again यहां से ट्रेंड हो जाएगा बियरिश, ठीक है। लेकिन यदि ये ब्रेक नहीं होता है तो आपको कैसे ट्रेड करना है, तो आप यहाँ पे स्मॉल टाइम फ्रेम का हेल्प ले सकते हैं इंट्राडे में ट्रेड करने के लिए। यहाँ देखिएगा यहाँ पे देखिए, यदि मार्केट फ्लैट ओपन होता है यहीं पे 22,450 से 22,470 के आसपास, ठीक है, इसके ऊपर सस्टेन करता है तो फर्दर यहां से अपसाइड में ये कहां जा सकता है, 22,600, 22,600 तक ये जा सकता है। मीन्स कि यहाँ पे बाइंग का मौका दे सकता है। और यदि इसके नीचे कंटिन्यू रहता है, इसके नीचे कंटिन्यू और नीचे आने के बाद ये लो ब्रेक करता है तो फर्दर वीकली के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, बेयरिश मोड में चला जाएगा ये, ठीक है। हाँ, एक चीज का ध्यान रखिएगा, बहुत ज्यादा यदि गैप अप होता है नियर दिस या फिर इसके आसपास में ऊपर होगा तो हो सकता है यदि रिवर्सल फॉर्म करे तो फिर मार्केट वापस से नीचे आ सकता है, या फिर यहाँ पे नियर दी सपोर्ट यदि ओपन होता है इसके आसपास में कहीं पे भी और सस्टेन करता है 5 मिनट 15 मिनट 30 मिनट में बुलिश कैंडल फॉर्म करता है तो ये भी होगा आपका बाइंग जोन। ये एरिया क्या होगा दोस्तों, बाइंग जोन होगा। फिर यहां से भी आपको एक मूव देखने को मिल सकता है। बेरिश कब होगा, यदि ये ब्रेक होता है, यहाँ पे सपोर्ट ब्रेक होता है और सपोर्ट ब्रेक होने के बाद यदि वीकली का एग्जीक्यूट होता है ये, then market again bearish trend में, ठीक है। तो आपके लिए 22,450 से 22,470 ये काफी इंपॉर्टेंट लेवल है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे बात करना चाहूंगी इन्फोसिस के बारे में। इन्फोसिस देखो आ गया रिट्रेसमेंट के पास में, बात को समझिए। यहाँ पे, यहाँ पे क्या है, एक बाइंग पैटर्न है और हमने कहा था इन्फोसिस हो सकता है बीच में आपको एक वंस ये 1400 से 1410 के आसपास में मिल सकता है। यही है रिट्रेसमेंट जहां पे आपको राइट एंट्री बनानी है, ठीक है। बिल्कुल दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, यदि यहाँ पे आप कॉल ऑप्शन बाय करते तो आपको क्या होता, लॉस हो सकता था प्रीमियम डिके का, ठीक है। बट यहाँ पे यदि एंट्री बनाते हैं तो क्या होगा, आपको यहाँ से प्रॉफिट होने के चांसेस मैक्सिमम होंगे, चाहे आप कैश में कीजिए या फिर फ्यूचर में कीजिए या ऑप्शन में। ऑप्शन में भी करना है तो वहां पे थोड़ा क्विक प्रॉफिट बुक करना होता है, ठीक है। तो ये एकदम राइट एंट्री पॉइंट है, बहुत अच्छे जगह पे आया है। कल भी इंट्राडे में इस पे ट्रेड था, ठीक है। अब यदि ये अगेन आपको इसी प्राइस पे कहीं पे मिले, ये टोटल टोटल क्या बाइंग जोन ही है, अभी देख सकते हैं 1416 के आसपास का इसका क्लोजिंग है, तो एक अच्छा बाइंग जोन में है। यहां से अपसाइड टारगेट है इसका 1480 से 1500, बहुत ही अच्छा अपसाइड मूव ये दिखा सकता है। बट एसएल मैंडेटरी है, एसएल कितने का है तो इस कैंडल का लो ये क्या होगा 1379, ये है आपका स्टॉप लॉस, ठीक है। एसएल हमेशा लगाना चाहिए क्योंकि एसएल ही ऐसा चीज है जो आपके कैपिटल को सेव करता है, नहीं तो मैक्सिमम लॉस कितना भी हो सकता है इस मार्केट में, ठीक है। दोस्तों यहाँ जो भी हमने बताया है कोई भी टिप्स रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, मुझे जैसा लगा मैंने आपको बताया। आपको ट्रेड करना होगा, खुद के एनालिसिस के अकॉर्डिंग ट्रेड कीजिएगा। आशा करते हैं आज के वीडियो से काफी कुछ सीखने को मिला होगा, वीडियो अच्छा भी लगेगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब भी कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।